हेलो दोस्तो इस वीडेयो के गाइड गाइड के स्वेस्वाइडं में बात करने बाला है कुगल क्यामेरा की सॉटोग्राफी टिप्स और ट्रिक्स के बार distillनTrills मेरे पास है दोस्तो पोकोेड फॉर्टू इस वीडेयो के गाइड marika पड़ाफी टिप्स आपको शेर करने बा अपिशनल वाली वीडे ओंप प्लीक करना चाहतunuz तो आल्योज जह जो गाइडिवाइन आपको मिलती है दोस्तों वीडेस के दर और कमेरा के अंदर सभी के उसकाना गाइडि डिर साथ आप धेड शारी अच्छी अचछी पिक्छर को क्लीक कर सकतो हो गाइट का मतला है दोस्तो आप लाइन देख पार हो दोस्तो यह जो लाइन है ठीके इस लाइन के बड़ाबर पिक्चर को क्लिक करना तो बहुत अच्छे से पिक्चर आएगी नेक्स जो टीफ है दोस्तो यहापर आपको HDR करका ओप्चिन मिलता है इसे दोस्तो मेक्शूर और HDR on और HDR auto के अंदर रख सकतो में यह अपर रिकमेनट करते हो दोस्तो सबी पिक्चर के अंदर HDR NS मोट को अनेबल कर सकतो में यह आपर HDR on के साथी रहता हूँ पिक्चर के अंदर अगड़ा पेज़िडर को एनेबल कर देता हुए श्पिशली यह लो कालार ग्रीन कालार के अंदर तो बहुत अच्छे से दोस्तो जो शाड़ो आड़ शाचुरेशन वह बहुत अच्छे से निखर के आती है आपको लिंक दे दूँगा वह आपड़ जाके आप चेकाऊट कर सकते हो गुवल कामेरा के वीडियो डिल्टेट टिप सेंट्रिक सो बात करूंगा दोस्तो फोटोगाफिक के बारे में सो दोस्तो जबी आप गुवल कामेरा के साथ पिक्चर को क्लिक करें में एक शियो दोस् बाहत दोस्तों को बाहर दो जो जी काम है जी केंव श्रिफ सिंगेल फ्लाश को इउसक करतेैं डेएल फ्लाश को नंहीं करते उसके साहतना दोफज़तों आपका जो ब्रामरी रहे लिस्तों यापर में के यह fingerprint के साथ photo को click नहीं कर पाऊगे तो अगर आप portrait mode के साथ कोई भी object का photo को click करने की कोशिश करते हो तो उसतो एक काम नहीं करेगा आपको क्या करना हो दोस्टो अगर आप Portrait just mode है दोस्टो इसपश्रिश्लिमें के अदर जो a सब्सके साथ अगर आप कोई भी Object का फोट को क्लिक करना चाहता हो दोस्टो तो जो object है दुस्टो ऑ ब्लार और जो हे वह भी ब्लार हो ज्याखा जो पॉटो जो बिसीकली face recognize के साथ ही काम करता है so portrait mode के अंदर अगर कोई भी face है उसको छोड़ के बाकी जो backgown ने वो blur हो जाता है पर अगर आप कोई भी object का picture को click करना चाते हो अच्छा blur effect के साथ तो दोस्त आप यूज़ कर सकते हो lens blur mode lens blur mode जो है दोस्तों face के साथ भी काम करता है जोड़ दूँगा so always जोस्तों कोई भी object का अगर आप picture को click करना चाते हो तो lens blur feature की उसकरना अगर आप कोई भी face के साथ portrait mode वाई पिक्चर को क्लिक करना चाते हो तो portrait mode की यूज़ कर सकते हो उसके बाद दोस्तों प्यारोमा के अंदर एकी feature है दोस्तों यह आपर audio करके audio recording इससे आप always off करके रखना क्योंकि जोस्तों जो प्यारोमा है दोस्तों प्यारोमा के अंदर audio का कोई काम नहीं है उसके साथ दोस्तों अगर आप कोई भी top building का photo को क्लिक करना चाते हो एक ही frame के अंदर एक ही picture के अंदर इसके बाद दोस्तों बात करूंगा यह पर settings के बारे में सो हम यहां से settings को चले आते हैं अबर आपको बाद दोस्तों जो night slide है मेरे इस gcam के अंदर बहुत अच्छे से काम कर रहा है इसका मैं आपको बाद दोस्तों आपको बाद दोस्तों अपना पिक्चर को क्लिक कटते हो आपके camera के पास कोई object है तो यहां से आप नियाट select कर लो अगर far है तो far select कर लीजे मैं यहां पर out of case ही कर रहा हूँ उसके बाद दोस्तों यहां पर बारी आती है अपना पिक्चर स्पार मोट के बारे में सो यहां पर कुछ बतने के लिए नहीं है आप यहां पर इस mode को शायद कौम भी उसकते हो शायद easy use नहीं करो इस mode के बारे मे मैं इस वीडियो के अंदर नहीं बताने वाला हूँ तो उस वीडियो को देखो आपको लिंक मिल जाएगा डेस्वास में अंदर सो mode के अंदर आओ series के अंदर आओ यहां पर एक option है दोस्तो इनमेल manual mode यह जो जितने भी यहां पर option आप देख पार हो दोस्तों शायद आपके Gcam के उपर नहीं हो so make sure आप different Gcam को use करो दोस्तों शाबीर Gcam के अंदर इस तरह की extraordinary option आपको नहीं मिलता है so manual mode के साथ भी अगर आप चाहो तो picture को click कर सकतू जैसे के आप देख पार हो दोस्तों यहापर अलग से कुछ इस तरह से आगया है manual mode के लिए सो यहाँ से आपको बहुत सारी चीज़ें दोस्तों जो की आपको manual mode के दर मिल जाती है so यहाँ से दोस्तों manual mode के अंदर आभी के लिए ISO और expose को select कर सकते हो और focus को ही select कर पाऊगी आपको बहुत सारी option है नाइट के लिए अलग से option दिया हुआ है so यह जितने भी option है दोस्तों मैंने खुद ने actually try नहीं किया है क्योंकि अगर आप कोई भी option के साथ छेर छेर कटते हो तो आपका जो phone ही दोस्तों आपको जीकेम है basically unfortunately stop हो सकते है और कुछ-कुछ problem आ सकती है so basically दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ बताने के लिए नहीं है ज्यादा कुछ so जितनी भी option है दोस्तों अगर आप इसे enable करना चाहते हो तो basically आपको अलग-अलग जीकम को try करना होगा so जारा कुछ बताने को नहीं है दोस्तों इस वीडियो के अंदर so anyway अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो जारा से इस वीडियो को लाइक करना गोगल कामेरा के वीडियो के टीप संटिक रिलेटेड वीडियो में अल्रड़ बना चुक हूँ इसका लिए का आपको इस वास में मिल जाएगा thank you for आज इस वीडियो इस चैनल को सब्सक्राइब करके गंटेब लाइगन को ज़रू से दबाएए have a nice day